BSc third year second paper, ठोस अवस्था एवं भौतिकी नाभिकीय भौतिकी, solid state and nuclear physics. ये बीएससी सेकंड थर्ड ईयर का सेकंड पेपर है। इसमें फर्स्ट यूनिट है क्रिस्टल संरचना एवं एक्स किरण विवर्तन। सेकंड यूनिट है क्रिस्टलों में बंद थोड़े जालकों के कंपन। फोर्थ यूनिट नाभिकीय प्रस्तावना एवं रेडियो एक्टिवता। फोर्थ यूनिट है विखंडन, संलयन एवं आधारभूत अनुयुक्त क्रियाएं। फर्स्ट यूनिट क्रिस्टल संरचना एवं एक्स किरण। क्रिस्टल एक परमाणु अणुओं या आयनों से बना एक ठोस होता है, जिसमें ये परमाणु, अणु या आयन एक निश्चित क्रम में होते हैं तथा इस इनके क्रम में पुनरावृत्ति पाई जाती है। जब पदार्थ कुछ भी या ठोस या द्रव गैस हो सकता है, पदार्थ किसी भी अवस्था में हो सकता है, ठोस, द्रव या गैस, जिसमें एक या एक से अधिक तत्व अपने रासायनिक यौगिकों के रूप में हो सकते हैं। ठोसों में अणु या परमाणु एक दूसरे से बहुत अधिक आकर्षण बल द्वारा जुड़े होते हैं। इससे ठोसों का एक निश्चित आयतन एवं आकार होता है। ठोस क्रिस्टलीय या अक्रिस्टलीय कुछ भी हो सकते हैं। यह उनके परमाणुओं या अणुओं की अवस्था पर निर्भर करता है। क्रिस्टलीय अवस्था में ठोसों के अणु, परमाणु या आयन एक निश्चित क्रम में होते हैं तथा उनके क्रम में पुनरावृत्ति पाई जाती है तथा यह क्रम दीर्घ परासी यानी लॉन्ग रेंज होता है। एक क्रमबद्ध संरचना को बनाने में ऊर्जा उत्सर्जन एक नियमित अनियमित अवस्था को बनाने की तुलना में अधिक होता है। अतः क्रिस्टलीय अवस्था एक कम ऊर्जा की अवस्था है। अतः प्रकृति में बहुतायत में प्राप्त होती है, यानी बहुत असंख्य संख्या में पाई जाती है। क्रिस्टलीय ठोसों की संरचना को दो भागों में बांटा गया, सरल या एकल क्रिस्टल संरचना, सिंगल क्रिस्टल स्ट्रक्चर या बहुल क्रिस्टल संरचना, पॉलीक्रिस्टल स्ट्रक्चर। छोटे क्रिस्टलों के समूह को अणु समूह कहते हैं तथा इन समूहों के बीच की रेखा को समूह रेखा कहते हैं। इस समूह रेखा पर प्रत्येक क्रिस्टल की आपातता समाप्त हो जाती है। एकल क्रिस्टल की तुलना में बहुल क्रिस्टल अधिक स्थायी होते हैं। बहुत सी धातुएँ एवं मिश्र धातुएँ बहुल क्रिस्टल संरचना की होती हैं। अणु या परमाणु या आयनों का अव्यवस्थित क्रम अक्रिस्टलीय ठोस या एमार्फस या काचाभ कहलाता है। इसमें जो होते हैं जालक। अनंत लंबाई की आवर्ती अवस्था में बिंदुओं का समूह जालक कहलाता है या जालक बहुत से बिंदुओं को एक सुव्यवस्थित संरचना संरचना है जो आकाश में बार बार पुनरावर्ती होकर फैली होती है। आधार क्रिस्टलों कॉपर, सिल्वर आदि में प्रत्येक जालक बिंदु पर केवल एक परमाणु या आयन होता है, परंतु अधिकतर क्रिस्टलों में प्रत्येक जालक बिंदु पर अनेक परमाणुओं अथवा आयनों का समूह होता है। यह समूह आधार कहलाता है। यह समूह जालक बिंदु के समान संगठन, दिशा विन्यास व व्यवस्था रहता है। जब एक जालक जब एक जालक आधार से मिल मिलता है तब एक क्रिस्टल प्राप्त होता है। अर्थात जालक प्लस आधार बराबर क्रिस्टल, ये इसका फॉर्मूला है। एक जालक का स्थानांतरण संक्रियाएँ क्रिस्टल के स्वयं के समांतर एवं स्थानांतरण दशा के बराबर विस्थापन के रूप में परिभाषित होता है।
T bar is equal to U A plus K B B plus K W C. आध जालक कोष्ठिका आध सदिशों द्वारा बना षटफलक आध कोष्ठिका या इकाई कोष्ठिका या एकांक कोष्ठिका यूनिट सेल कहते हैं। एक एकांक कोष्ठिका उचित क्रिस्टल स्थानांतरण संक्रिया द्वारा स्थान घेरती है। एक आध कोष्ठिका का न्यूनतम आयतन V C is equal to A cross B cross C का मॉडुलस होता है, जहाँ ए बी सी आध सदिश है। क्रिस्टल क्रिस्टल एक सुव्यवस्थित बहुल फलीय के रूप में होता है, जो कि चारों ओर से एक चिकनी सतह द्वारा घिरा होता है तथा अंतःआणविक बलों की सहायता से एक रासायनिक यौगिक के द्वारा तैयार होता है। क्रिस्टल संरचना क्रिस्टल संरचना आकार में परमाणु का एक त्रिविमीय रूप प्रारूप है। यह निम्न प्रकार के गुणों को रखते हैं। नंबर एक, वैद्युत उदासीनता को बनाए रखना रखते हैं। सहसंयोजक बंधों को समदैशिकता एवं विविक्तता को संतुष्ट करते हैं। आयन आयन के बीच प्रतिकर्षण को कम करते हैं। परमाणु को एक संभव मान तक बांधे रखते हैं। सममिति प्रक्रियाएँ सिमेट्रिकल ऑपरेशंस। सममिति प्रक्रियाएँ वे प्रक्रियाएँ होती हैं जो कि क्रिस्टल को अपने रूप में ही परिवर्तित करती हैं, अर्थात इन प्रक्रियाओं में क्रिस्टल और उसके परिवेश में कोई परिवर्तन नहीं होता। समय सममित या सिमेट्रिक ऑपरेशंस में स्थानांतरण कॉमा घूर्णन, परावर्तन या उत्क्रमण सम्मिलित होती है। स्थानांतरण प्रक्रियाएँ जालकों पर ही लगाई जा सकती हैं, जबकि सभी बाकी प्रक्रियाएँ या उनके संयोग सभी वस्तुओं पर लगाए गए हों। इन्हें बिंदु समूह सममित कहते हैं। उत्क्रमण प्रक्रियाएँ केवल त्रिविमीय संरचनाओं में प्रयुक्त की जा सकती हैं। ये दो प्रकार की होती हैं, स्थानांतरण और घूर्णन। स्थानांतरण सममित जालक को क्रमबद्ध व्यवस्था का पालन करती हैं। इसका अर्थ यह है कि एक जालक बिंदु आर स्थानांतरण सदिश प्रक्रिया टी के दौरान एक नया बिंदु आर डैश उत्पन्न करता है जो कि आर के समान होता है। अतः कि आर डैश बराबर आर प्लस टी या टी समीकरण द्वारा परिभाषित किया जाता है।